हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग 26 जून 2020 मॉर्निंग अपडेट्स क्या कुछ चल रहा है ग्लोबल मार्केट में एशियन मार्केट के इस तरीके से रियक्ट कर रहे हैं कितने कंपनी के आज रिजल्ट आए और आज आने वाले रिजल्ट कौन से सारी बातों पर फोकस करते क्यों कि टिप कब तक काम आएगी अपना दिमाग तो लगाना ही पड़ेगा और यहां पर यही सारी चीज़े आपको बताई गई है एंड टो एंड बिल्कुल स्क्रैट से स्टार्ट करेंगे यूस मार्केट यूस मार्केट में कल की तेजी बड़ी अच्छी रही यह मार् पॉइंडेक्स हमने यूस के देखे टॉप के और यूर्पियन मार्केट तो दिन में काम आएंगे अभी एशियन मार्केट का में बोल वाला रहेगा सिंगापुर निफ्टी पॉजिटिविटी कल की डेट में आपने निफ्टी का कैंडल देखा हुगा एक इंडिसीजन व देखे वहां पर लोगों का किस तरीके से रियक्शन रहता है जापान की निकेगी को मैं 230 यहां पर तेज देख पा रहा हूँ और अगर मैं बात करूँ स्ट्रेट टाइम्स देखिए हैंग साइंग एक सो आट पॉइंट नेगेटिव है ताइवान वेटेट तो मार्केट जादे अटे तरफ्लैट सिचुएशन में पड़ी है या फिर हलका सा पॉजिटिव है कि अब जो सीचुएशन आ चुकी है पूरे पूरे वरर्ड में कुछ मार्केट बिलकुल तेजी से जैसे नैज्डैक जैसे all time high पे पहुंच गी यानि कि lockdown period से पहले वाले level पे वो पहुंच गी अब वहाँ पे अब लोकों को समझ में या रहा है ये overvalued है ये क्या है अब खरीदे है या नहीं खरीदे है तो ये situation देखे और उसके चक्रमा आपको profit booking भी time to time देखने को मिल सकती है in between ये इन्होंने bottom पे खरीदा है अब nifty को देखेंगे और उससे पहले मां आपको दिखा दूँ यहाँ पर कुरूड ओयल के include होते है जब गिरता है तो फिर government उसका अच्छा का सा फाइदा यहाँ पर लेती है और government को अपने expenses कहा से करेगी और petrol डीजल एक बहुत बड़ा होता है अपनी expenses को यहाँ पर manage करने का यहीं से ही बहुत सारा tax जो है सरकार के पास जाता है अब यह देखिए कल की रेट में ज दीरे range contraction के साथ देखिए that is a big positive इसको range contraction कहते है और breakout के near consolidation यहाँ पर देखने को मिल और मुझे लगता है कल के level को breakout करना important और निफ्टी कर भी सकती है और जो situation निफ्टी के chart में वो भी हम बात करेंगे देखिए क्या situation बनी है perfect breakout के timing बन रही है और इसमें अब important बात यह सारी आप देखोगे तो यह बहुत basic easy लगेंगी जब आपको technical analysis के बारे मां पता होगा कि किस तरीके से direction है फिलाल current level जो निफ्टी का मैं देख पा रहा हूँ वो यह है कि 10,296 का यहां पे 10,300 मान लिजे round off करके आप देखिए यह current situation है 10296 10,296 अब यहां पे आज बहुत सारी stocks क पे जो है result भी आये हैं जो कल की date में आये हैं और आज आने भी है ज़र एक नहीं पर डालते हैं बहुत सारी companies ने dividend दिया है ग्राइंड वेल नौटन साड़ी साथ रुपे का डिवीडेंट अनॉंस किया बहुत इच्छी बात है और स्टॉक को देखोगे तो 500 रुपे का स्टॉक यह है उसके अलावा देखिए पी एंसी इंफ्राटेक 1412 करोड का order मिला है बहुत ही बुच्ची बात है यह 1412 करोड इसका अलावा देखिए और यहां पर मैं देखू आयन एक्सजेंज टॉप की कंपनी इसने डिगलेर किया यहां पर इसका अलावा मैं बात करता हूँ का मैं कहूंगा इसको 100% का डिप देखिए किस तरीके से कितनी बड़ी गिरावट यह है और इसके अलावा आयन एक्सजेंज का प्रॉफिट की बात करते हैं तो देखिए 35 करोड का प्रॉफिट देखिए 2726 करोड पर यहां पर देखने को मिल रहा है यह पिछले क्वाटर क का प्रॉफिट आप देखोगे आपको खुश हो जाओगे और 180 करोड यह आप करा 357 करोड का पिछने फैनेशल एर में लास्ट कोटर यानिके मार्स कोटर का और इस फैनेशल एर का देखिए 301 करोड बारा पसेंट का डिप अब यहां पे अगला है हमारे पास अपोलो हॉस मुझे देखिए आज आज ब्लास्ट होता हुआ देख रहा है शियर में गैलक्सी सर्फेक्टेंट्स वान अप टॉप मैं कहूंगा टेक्निकल स्पेशलिटी केमिकल का शियर देखिए 10 परसेंट की इसके प्रॉफिट में भी देखने को मिलिया जुआरी क्रोबल यहां पर बार 2,000 करोड का इस बार 143 करोड का प्रॉफिट है बहुत बड़ी है इंडिया बूल वेंचर इंडिया बूल हाउसिंग तो आपने देखा होगा जरा वेंचर को भी देखे 109 करोड का प्रॉफिट था लास्ट इस बार कितना हो गया 333 करोड का लास यही नहीं सूरे रश चीज देखे क्या क्या कोई बड़ी कमप्टी है मिलकुल यहां पर अगर देखे हम की आयो सेल का रिजल्ट तो कल ही आपको देखने को मिल गया था 26 को यह चलते हैं स्टार्टिंग से फर्स्ट उससे एक है एवी वी यल और अगर मैं देखो यहां पे और कोई अपोलू कशलत नाम है जो रिजल्ट आने वाले टॉप की नाम है मतलब जो लाइन लाइस में रहा करते हैं यह ऊसके अलावा स्टाक में हमारे पास आने वाला आपने देखा हुआ ग्लाइंड मांक बहुत तेजी से भागा था उसका रिजल्ट आ आज आने वाला है यह द्यान देजिए और यहां पर कोल इंडिया का आज का रिजल्ट है तो यह यह बड़े बड़े नाम है जिनके रिजल्ट आज की डेट में आने वाले हैं तो क्योंकि क्या होता है कि रिजल्ट से पहले हल्चल देखने को मिलते हैं इंट्राइड है कि बहुत सारी अपॉर्चुनिटी जो हल्चल में मिल जाती है यहीं IRCTC का आज रिजल्ट आने वाला है कि IRCTC बहुत ही इंपोर्टन आज की डेट का रिजल्ट आएगा आपको अ जरहा हुँ है इसके अलाबा कजार या सी रैमAct यह भी बड़े नाम आज के रिजल्ट में जो है ईश्य बहुत सारी अपनीज क के आज आने वाले आपके सामने और उसके अलाबा यह जो अप के लिएर सब्सक्राइभ है ध्यान से देखिए निफ्टी के चार्ट पिछले मन्त की केंडल को अगर आप देखोगे तो बहुत बड़ी बाइंग प्रेशर देखने को मिल रही है और उस बाइंग प्रेशर का एक्जेकुशन आपने देखा किस तरीके से निफ्टी ने में जाती है यह सिचुएशन आज की डेट में देखने को मिलेगी सिचुएशन कुछ ऐसी है अगर मैं डेली टाइम फ्रेम पे देखो तो सिचुएशन मुझे काफी इंपोर्टेंट लग रही है क्योंकि बड़ी के बाद यह छोटी केंडल बनना और यह इंडिसीजन के असार भी देखने को मिल रहा है क्योंकि यह ग्री मैं कहुंगा ब्लू केंडल जो है पॉजिटीव बुलिश केंडल बनी है और साथ के साथ इंडिसीजन वाली केंडल भी है तो देखते ही क्या कुछ रहता है फिलाल थोड़ा पॉजिटिविटी के आथार ज्यादा है क्यो जहां पर 50 EMA weekly को टच कर रहा है वहां पर nifty bank अभी 20 EMA weekly से ही resistance खा रहा है और अभी की situation भी अगर आप देखो के weekly में nifty में थोड़ा सा body at least बनी विए यहां पर बेलकुल indecision वाली candle है यानि का अगला week जो है बहुत ही खतरनाक हो सकता है अगर आज के डेट की candle से पता लगे त अभी एक positive bullish cross बनने को तयार है देखते हैं किस तरीके से situation अगर इन prices से 20,000 के लवल से उपर ही price रहे तो ज्यादा बेटर है इस bullish cross के लिए अधरवाइक price नीचे आएगा तो यह bullish cross की चीज़े है जो यह bearish cross में वापस convert हो सकती है यह nifty bank और nifty के हमने बात करी काफी important जून म अभी market खड़ी है यहां पर market का consolidate होना जरूरी है 100-200-300-400 पॉइंट के around consolidate होना जरूरी है अगर market यहां पर एकदम भागती है यहां से pullback लेती है बन्दब एकदम ही तो मैं काऊंगा कि वह आगे फिर से जटका लगने की उमीद है लेकिन धीरे consolidate होके जाएगी तो ज्यादा